प्यारे दोस्तों, ULTIMATE GYAN में आपका हार्दिक स्वागत है। जय माता दी। दोस्तों, हनुमान जी भी आपको लक्ष्मी प्राप्त करवा सकते हैं, पर दोस्तों आपने इसके लिए जो अरदास लगानी है, अब हम आपको उस अरदास के बारे में बताते हैं। यदि आप इस प्रकार का प्रयोग यानी यह टोटका आजमाते हैं तो आप हनुमान जी से भी लक्ष्मी की प्राप्ति कर सकते हैं। करना क्या है आपको, मंगलवार के दिन आप एक नारियल लें। नारियल सूखा हो, जो आवाज़ करता हो, जिसमें खटखट की आवाज़ आती है। दोस्तों, पानी वाला नारियल नहीं लेना है। दोस्तों, उस नारियल को अपने पास रखकर आपने उस पर गंगा जल के छींटे लगाने हैं। अब दोस्तों, आपने गंगा जल के छींटे लगाने के बाद उस पर थोड़ा सिंदूर चढ़ाना है, थोड़े चावल चढ़ाने हैं। और दोस्तों, अब आपने उसमें ग्यारह रुपए रखने हैं। अब आपने एक लाल कपड़ा, जिसको आप उसकी तह बना करके नारियल के जितना ही चौड़ा बना लें। अब उस कपड़े को आप नारियल के ऊपर लपेट दें। आपने उस कपड़े को लपेटने के बाद लाल धागा, जिसे मोली बोलते हैं, जैसे हम हाथ के बांधते हैं, इस धागे को सात बार लपेटना है उसके ऊपर और तोड़ देना है, उसमें गांठ नहीं लगानी है, उस धागे को उसी में टांक देना है। अब दोस्तों, आपने करना क्या है, उस नारियल को लेकर सीधे हनुमान के मंदिर जाना है। हनुमान के मंदिर में जाने के पश्चात यह नारियल हनुमान जी के पैरों में रख दीजिए। अब दोस्तों, हाथ जोड़कर खड़े हो जाइए और हनुमान जी का ध्यान करते हुए अपनी अरदास लगाएं। अरदास में आपने अपनी लक्ष्मी प्राप्ति के बारे में अरदास लगानी है, अपना नाम बोलना है, इस प्रकार बोलना है कि हे हनुमान जी, मैं अपना नाम बोलना है, आपने अपना गोत्र बोलना है।
यदि गोत्र के बारे में पता नहीं होता तो अपने नाम के साथ अपने पिता का नाम बोल लें, सुपुत्र श्री अपने पिता का नाम बोल दें। दोस्तों, बस यह बोलने के बाद आप कहें कि हे हनुमान जी, मैं यह आपकी पूजा आपके चरणों में चढ़ा रहा हूँ, इसका मुझे भरपूर फल प्राप्त प्राप्ति दें। आप अपना हाथ मेरे सर पर बनाए रखें और मुझे लक्ष्मी प्रदान करें। दोस्तों, इस प्रकार करने से हनुमान जी बेहद प्रसन्न होते हैं। पर दोस्तों, आपने इस प्रयोग को पांच मंगलवार तक करना है, यानी पांच मंगलवार को ही करना है, बीच में नहीं करना। जब भी मंगलवार आता है तब एक बार, फिर मंगलवार आएगा दूसरी बार, इस प्रकार यह प्रयोग पांच बार करना है। दोस्तों, फिर देखना आपको किस प्रकार से लक्ष्मी की प्राप्ति होती है। दोस्तों, छोटे-छोटे उपाय और यह प्रयोग हम आपके लिए डालते रहते हैं ताकि आप इनका किसी भी प्रयोग से पूरा लाभ उठा सकें। और दोस्तों, इस प्रकार जब आपको लाभ होता है तो हमारा कार्य, हमारा प्रयोजन भी सफल हो जाता है। तो दोस्तों, कैसा लगता है आपको अपना यह प्रोग्राम? यदि आपको पसंद आता है तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फिर मिलेंगे दोस्तों अगले अंक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।